यह हमारा तेल गरम हो चुगा है अब हम इसमे मसाले डालेंगे जीरा सोफ और राइ डाल दी हमें हम इसको मिक्स कर लेंगे यह देखिए अब हम इसमें बाकी के मसाले भी डालेंगे यह देखिए हमारा गरम मसाला हो गया अब हम इसमें हम दो करके प्याज रखते हैं यह पांच बड़ी प्याज है हम यह भी दाल लेंगे अब प्याज को गोल्डन होने तक पकाएंगे यह देखिए हमारी हरी मिर्च भी फ्राय हो चुकी है अब हम इसमें अध्रक लगतां तर्ज हमने पेस्ट बनाया था वो डाल रहा हुआ कि देखिए हम एक चमज नमक डालेंगे वन टीज़ पूद आप कामिया ज्यादा ले सकते हैं अपने टेस्ट के अकोडिंग अब हम इसमें पानी डालेंगे यह देखिए हमारी उबाली आ चुकी है पानी उसमें मसाले में अब हम इसमें चावल डालेंगे यह हमने चावल मिक्स कर दिये हैं अब हम इसमें डखकर लगाएंगे अब हम इसे दो सीटी आने तक पकाएंगे यह देखिए हमारा पुलाव बन चुका है अब हम इसमें हरा धनिया काट करके डालेंगे और यह देखिए इस दो कितना बड़िया गला है बिल्कुल हुआ एक खिला कि खिला है इसके में द monopolनाला पुलाव किया है है